रामनवमी यानी श्री राम का जन्म उत्सव। रामनवमी एक ऐसा फेस्टिवल है जिसे पूरे देश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। वैसे तो हर बार सेलिब्रेशन होता ही है, पर इस बार की रामनवमी कुछ खास है। खास इस वजह से कि अयोध्या ram mandir में श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा के बाद ये पहली नवमी है। जब से मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई है तब से ही लोगों को रामनवमी का इंतजार था। ram mandir में राम नवमी कैसे खास होगी, इससे जुड़ी पांच बातें बताएंगे हम आज आपको इस वीडियो में। हाय, मैं हूं मानसी आपके साथ ऑन ABP LIVE Podcast। चलिए शुरुआत करते हैं फैक्ट नंबर फाइव के साथ। पूरी अयोध्या नगरी को सजा दिया गया है। सजावट इतनी सुंदर है कि लोग फोटोज और वीडियोस बनाने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। वैसे सजाया सिर्फ अयोध्या को ही नहीं बल्कि श्री राम का श्रृंगार भी किया गया है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने राम को सजाया है। मूर्ति को विशेष हाथ से बने हुए खादी सूती कपड़े से सजाया गया है। असली चांदी और सोने के खादी हैंड ब्लॉक प्रिंट से सजे ये कपड़े वैष्णव चिन्ह से इंस्पायर्ड हैं। फैक्ट नंबर चार की तरफ चलते हैं, जानते हैं और क्या कुछ खास है इस बार के सेलिब्रेशन में। अयोध्या शहर में लगभग 80 से 100 जगह पर एलईडी स्क्रीन्स लगाई जाएंगी। प्रसार भारती और श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की ओर से रामनवमी के उत्सव का लाइव टेलीकास्ट किया जाएगा। मतलब आप घर बैठे मोबाइल या टीवी पर इसे लाइव देख सकेंगे। हेलीकॉप्टर में बरसाए जाएंगे फूल। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दिन जिस तरह हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए गए थे, उसी तरह रामनवमी पर यानी 17 अप्रैल को भी फूलों की बारिश होगी। ये फूल दिल्ली और बैंगलोर से आए हैं। चलिए फैक्ट नंबर थ्री पर चलते हैं और बताते हैं आपको इस बार राम जी को होने वाली सूर्य तिलक के बारे में। इस बार रामनवमी पर सूरज की किरणें ram mandir में विराजमान भगवान श्री राम लला का अभिषेक करेंगी। किरणें 17 अप्रैल को दोपहर ठीक 12 बजे मंदिर की तीसरी मंजिल पर लगाए गए ऑप्टोमैकेनिकल सिस्टम के जरिए गर्भगृह तक आएंगी। यहाँ किरणें मिरर से रिफ्लेक्ट होकर सीधे रामलला के सिर पर 4 मिनट तक 75 मिलीमीटर में गोल तिलक के जैसे दिखेंगी। इस सूर्य तिलक को देश के दो साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस की मेहनत से साकार किया जा रहा है। आईआईटी रुड़की के सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट ने यह सिस्टम बनाया है। प्रोजेक्ट के साइंटिस्ट देवदत्त घोष के मुताबिक ये सूरज के रास्ते बदलने के प्रिंसिपल्स पर बेस्ड है। इसमें एक रिफ्लेक्टर, दो मिरर्स, तीन लेंस, पीतल पाइप से रेज सर तक पहुंचेंगी। सीबीआरआई के साइंटिस्ट डॉक्टर प्रदीप चौहान ने बताया कि रामनवमी की तारीख मून कैलेंडर से तय होती है। सूर्य तिलक तय समय पर हो, इसीलिए सिस्टम में 19 गियर लगाए गए हैं जो सेकंड्स में मिरर्स और लेंस पर किरणों की चाल बदलेंगे। अब इतना सब सुनने के बाद दर्शन करने का मन तो करेगा ही, तो चलिए फैक्ट नंबर टू पर आपको ये बताते हैं कि दर्शन कैसे कर सकते हैं आप। साथ ही ये जान लेते हैं कि दर्शन को लेके क्या-क्या अरेंजमेंट्स किए गए हैं। इस दिन करीब 15 से 20 लाख श्रद्धालुओं के देश विदेश से अयोध्या पहुंचने का अनुमान है।
नॉर्मल डेज पर यहाँ 10 घंटे दर्शन करना अलाउड होता है, पर चूंकि रामनवमी एक स्पेशल ओकेजन है तो इस वक्त दर्शन करने का वक्त थोड़ा बढ़ा दिया गया है। अपने जन्मोत्सव के दिन रामलला तड़के तीन बजकर तीस मिनट से रात ग्यारह बजे तक भक्तों को दर्शन देंगे। ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के मुताबिक रामनवमी महोत्सव के दौरान मंगला आरती के बाद ब्रह्म मुहूर्त में अति प्रातः साढ़े तीन बजे से अभिषेक, श्रृंगार एवं दर्शन साथ साथ चलते रहेंगे। श्रृंगार आरती प्रातः पांच बजे होगी। भगवान को भोग लगाने के समय पर अल्पकाल के लिए पर्दा डाला जाएगा। रात ग्यारह बजे तक दर्शन का क्रम चलता रहेगा। भीड़ के चलते वीआईपी पासेस भी नहीं बनेंगे। इन कुछ दिनों तक 16 से 19 अप्रैल तक ऑनलाइन पासेस भी नहीं बनेंगे। इनफैक्ट जो लोग पहले पासेस बनवा चुके हैं उनके पासेस भी कैंसिल हो चुके हैं। अब अगर आप वहां दर्शन करने पहुंच भी जाएं तो प्रसाद लिए बिना कैसे लौट सकते हैं। और जाते जाते हम आपको अपने फैक्ट नंबर वन पर यह बता दें कि प्रसाद को लेके यहाँ क्या सिस्टम है। दर्शन के बाद रामलला को भोग लगाया जाएगा। शयन आरती के बाद भक्त को एग्जिट गेट पर प्रसाद मिलेगा। सुनने में तो ये भी आया है कि एक ग्यारह, एक सौ ग्यारह किलो लड्डू इस बार रामलला को चढ़ाए जाएंगे। इतना ही नहीं, वहां हेल्प सेंटर्स भी बनाए गए हैं जहां से लोग मदद ले सकते हैं। सेवा केंद्र भी बनाया गया है जिसमें पब्लिक फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। यहाँ श्रद्धालुओं के बैठने से लेकर इलाज तक के इंतजाम है। इन सबको सुनकर ये यकीन तो हो गया है कि वाकई इस बार रामनवमी का सेलिब्रेशन बेहद खास होने वाला है। That's all for today. मिलेंगे कल सिर्फ ABP LIVE Podcast पर। जाते जाते हमारी तरफ से आप सभी को रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। ABP LIVE Podcast को सब्सक्राइब करें।